The Lallantop के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हाय गाइस, मैं हूं निखिल और यह है लल्लनटॉप का न्यूज़ रूम। अभी अगर आप ये फेसबुक वीडियो नहीं देख रहे हैं या फ़ोन चलाते चलाते एक तरफ आपके कमरे में टीवी खुली हुई है, तो आप जितने भी न्यूज़ चैनल बदलते जाएंगे वहाँ पे आपको अपनी टीवी स्क्रीन बड़ी रंग बिरंगी नजर आएगी, क्योंकि गुजरात में वोटिंग खत्म हुए पौने तीन घंटे बीत गए हैं और जितने भी मीडिया संस्थान हैं वो सब अपना Exit poll लेकर के सामने आ गए हैं हिमाचल प्रदेश के चुनाव के बारे में और गुजरात इलेक्शंस के रिजल्ट्स के बारे में भी। हम गुजरात चुनाव की बात जरूर करेंगे, लेकिन जैसा कि हमें कहना पड़ा कि गुजरात चुनाव के साथ साथ हिमाचल में भी चुनाव हुए थे, तो पहले हम उन एग्जिट पोल्स के रिजल्ट्स की बात करेंगे जहां पे हिमाचल प्रदेश में किसकी सरकार बन रही है वो बताया जाएगा। और ये सारा डाटा कंपाइल किया है मेरे साथ अविनाश ने। अविनाश, हिमाचल प्रदेश में किसकी सरकार बन रही है और किस किस का अनुमान है, बताते चलिए।
Exit poll के हिसाब से तो जिस जो है वो हर जगह बीजेपी की ही सरकार बन रही है हिमाचल प्रदेश में।
मतलब पुराना जो लॉजिक है वो रिपीट हो रहा है कि एक बार बीजेपी आती है, एक बार कांग्रेस आती है।
पूरा बिल्कुल पुराना बीजेपी एक बार कांग्रेस आती है और इसके बारे में ये भी लॉजिक दिया जा रहा है कि वीरभद्र सिंह अपनी जाल में घिरे पड़े हैं और उन पर जितने भी आरोप लगा थे उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
अच्छा, ये कहा जा रहा है कि जो करप्शन एलिगेशंस थे उसके नतीजे में ये हो रहा है।
बिल्कुल, जो ये जितने भी मीडिया संस्थानों ने सर्वे किया है, जितने भी सर्वे एजेंसीज ने जो सर्वे किया है, उसमें यही सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं कि वीरभद्र सिंह की वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं।
हम्म, ऐसा हो रहा है।
हाँ बिल्कुल।
तो शुरुआत हम सबसे पहले किस Exit poll की बात?
शुरुआत हम करते हैं NBT C-Voter के Exit poll से।
NBT C-Voter,
NBT C-Voter का Exit poll जो है वो बताता है कि बीजेपी को जो है वहाँ पे इकतालीस सीटें मिल रही हैं और उन्होंने कांग्रेस को पच्चीस सीटें दी हैं।
मतलब अड़सठ का टोटल है हिमाचल प्रदेश में, अड़सठ सीटों की विधानसभा है, तो ये मेजोरिटी भी है और एक कंफर्टेबल मेजोरिटी है, समस्या नहीं आने वाली सरकार बनाने में।
हाँ बिल्कुल, हम्म यही है। और इसके अलावा India Today Axis My India ने एक सर्वे किया है, उन्होंने भी बीजेपी को जो है सैंतालीस से पचपन सीटें दी हैं।
ठीक है,
उन्होंने कांग्रेस को और भी कम किया है और कांग्रेस को सिर्फ तेरह से और बीस के मार्जिन पे इन्होंने एक लंबा अंतराल रखा है, बीच में छः सात सीटों का अंतराल रखा है और कांग्रेस को तेरह से बीस सीटें दी हैं।
हम्म,
India Today Axis My India जो कहता है वो कहता है कि अन्य को भी दो सीटें, मतलब हो सकता है कि कोई निर्दलीय भी वहाँ पे किसी सीट पे जीत सकता है, उसके लिए उन्होंने जीरो से दो सीटें रखी हैं।
जीत जाए, हम्म,
जैसा कि NBT C-Voter ने कुछ नहीं रखा, NBT C-Voter ने सिर्फ बीजेपी और कांग्रेस को ही सामने सामने रखा है।
ठीक है,
अच्छा, इसके अलावा एक न्यूज़ 24 और टुडे चाणक्य का भी सर्वे आया है, इन्होंने भी एक तरफा बताया है कि बीजेपी को पूरी पूरी पचपन सीटें आ रही हैं और कांग्रेस को इन्होंने तेरह सीटें दी हैं।
हम्म, ठीक
इन्होंने भी अन्य के लिए कोई भी जगह नहीं छोड़ रखी है।
नहीं रखिए। एक चीज़ और, जब हमने ये एग्जिट पोल्स के नतीजे थे और Exit poll वो पोल होता है जब जब वोटर पोलिंग बूथ से बाहर निकल रहा होता है, वहां उससे सवाल पूछा जाता है कि आपने किसको वोट किया, और इस, उस बेसिस पे ये सारे नतीजे कंपाइल किए जाते हैं।
बिल्कुल हाँ,
इससे पहले, चुनाव से पहले ओपिनियन पोल के नतीजे भी आते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में ओपिनियन पोल के जो नतीजे थे और अब Exit poll के जो नतीजे हैं उनमें कितना अंतर आपको मिला?
बहुत मामूली अंतर देखने को मिला है। जो ओपिनियन पोल भी थे, जितने भी सर्वे एजेंसीज ने जो ओपिनियन पोल किए थे वही इन्हीं सीटों के इर्द गिर्द थे।
अच्छा, एक्सिस माई इंडिया के नतीजे तो हमारे पास कंपाइल होकर रखे हैं। वरुण, स्क्रीन पे दिखाइए।
ये भी
जब उन्होंने 24 अक्टूबर को ये ओपिनियन पोल के नतीजे आए थे हिमाचल में, हिमाचल हिमाचल ये हिमाचल है, तो पार्टी वाइज वोट शेयर तब ये कहा गया था कि बीजेपी को लगभग 50 परसेंट वोट शेयर उसका रहेगा, उनचास परसेंट, कांग्रेस अड़तीस और अन्य को तेरह। और ये प्रेडिक्ट किया गया था कि तिरालीस से सैंतालीस सीटें रहेंगी बीजेपी के पास, कांग्रेस के पास इक्कीस से पच्चीस और अन्य को दो सीटें रहेंगी।
दो सीटें। और फिर इंडिया टुडे का जो अभी का ओपिनियन पोल exit poll जो आया है वो भी यही कह रहा है कि बीजेपी को जो है सैंतालीस से पचपन सीटें मिलेंगी, कांग्रेस को तेरह से बीस सीटें मिलेंगी और अन्य को इस बार भी दो की जगह दी गई है।
Exit poll है
यानी जो पहले वाला था और जो अब वाला है उसमें कोई बहुत खास अंतर नहीं आया, मामूली दो सीटों का अंतर दिख रहा है आपको।
पर, पर इतना मतलब कम से जो हार्ड फिगर्स हैं उसमें ये तो समझ में आ ही रहा है कि जब ये ओपिनियन पोल किया गया होगा और जब Exit Poll कंपाइल किया होगा उसमें कांग्रेस ने थोड़ा और नुकसान उठाया, बीजेपी ने थोड़ी सी और लीड ली है।
जी बिल्कुल, इसमें यही हुआ है कि कांग्रेस को थोड़ा सा और ज़्यादा नुकसान हुआ है। अब इसकी वजह तो ये सर्वे करने वाले अभी तक डिटेल नहीं दे पाए हैं इसकी, लेकिन इसकी क्या वजह है ये अब देखना है।
हम्म, हम्म, ये हमें नहीं मालूम है, लेकिन ये ये फिगर्स हैं।
जी बिल्कुल, ये फिगर्स हैं।
ठीक है, तो <clears throat> अब हम आते हैं उस चुनाव पिछले पिछले के बारे में आप कुछ बताना चाह रहे हैं?
हाँ,
पिछले बार पिछले बार himachal प्रदेश में क्या हुआ था?
पिछली बार himachal प्रदेश में कांग्रेस ने छत्तीस सीटें जीती थी और उन्होंने सरकार बनाई थी, और बीजेपी को जो है, बीजेपी को पंद्रह सीटें इस बार ज़्यादा मिल रही हैं और इस बार वो सरकार बनाने की स्थिति में, जैसा कि Exit Poll बता रहे हैं कि इस बार बीजेपी अब पंद्रह सीटें गेन करने के साथ सरकार बनाने की स्थिति में आ गई है।
जी हम्म हम्म अच्छा, तो इसका सबसे बड़ा क्रेडिट बीजेपी में कौन उठाएगा? आप इस बारे में कोई
ये तो सीधी सीधी बात है कि इस बार बीजेपी का जो पूरा क्रेडिट है वो नरेंद्र मोदी का ही उठाना है, इसके अलावा तो कोई दूसरा नाम लिया ही नहीं जा सकता है।
फेस ऑफ द पार्टी, क्योंकि himachal में भी वही थे।
बिल्कुल फेस ऑफ the party है और हर जगह छोटा चुनाव हो, बड़ा चुनाव हो, छोटी सीट हो, बड़ी सीट हो, हर जगह मोदी खुद ही जाकर के प्रचार किए हैं। तो जाहिर सी बात है बीजेपी जो है पूरा क्रेडिट उन्हीं को देगी और किसी को देनी नहीं है।
ठीक है, तो अब आ, हम <clears throat> इस लाइव के उस हिस्से में जाएंगे जहां पे हम उस राज्य की बात करेंगे जो काफ़ी डिस्प्रपोर्शनेट कवरेज जिसे कहते हैं कि अपने हिस्से की जो खबरें होती हैं वो उसकी होती ही होती हैं, डिस्प्रपोर्शनेट कवरेज होती है, उसके बारे में बहुत ज़्यादा बात होती है। इसीलिए जब एक राज्य में चुनाव हो रहा था तब हमें ऐसा लगा कि पूरे देश में चुनाव हो रहा है, गुजरात चुनाव। तो गुजरात के एग्जिट पोल्स क्या कहते हैं अविनाश जी बताइए।
बात हम करते हैं गुजरात में पिछले चुनाव से।
हम्म
2012 के चुनाव में बीजेपी को 115 सीटें मिली थी और कांग्रेस को आई थी इकसठ सीटें, बाकी सीटें जो थे अन्य के खाते में थे।
टोटल एक सौ बयासी का है।
एक सौ बयासी का आंकड़ा है पूरा पूरा, जिसमें अकेले बीजेपी को 115 सीटें आई थी।
हम्म
अब जो भी चुनावी नतीजे आए हैं, जो भी एग्जिट कंपनियां मतलब एग्जिट सर्वे करने वाली जो भी पोल हैं, वो खुद भी यही बता रहे हैं कि इस बार भी बीजेपी उसी तरीके से आ रही है, पूर्ण बहुमत के साथ आ रही है।
एजेंसीज हैं,
और उन्होंने कुछ कुछ लोगों ने तो सीटें 130-35 तक दी हैं, कुछ लोगों ने उससे कम किया है, लेकिन सबने 115 के पार ही रखा है। ये ज़रूर है कि इन्होंने कांग्रेस को बढ़त दिखाई है। जो कुछ सीटें पिछली बार अन्य के खाते में गई थी तिरालीस के बाद, वो सीटें इस बार कांग्रेस के पाले में आती दिख रही हैं इन सर्वे के हिसाब से।
ठीक है, तो हम सर्वे बाय सर्वे हम चलते हैं पहले।
हाँ, तो सर्वे बाय सर्वे अगर हम चलें तो पहले इंडिया टुडे और एक्सिस माई इंडिया का सर्वे देखते हैं।
हम्म
इन्होंने बीजेपी को जो है निन्यानवे से 113 सीटें दी हैं और कांग्रेस को अड़सठ से बयासी।
अच्छा,
इन्होंने कांग्रेस को ज़्यादा बढ़त दिखाई है। इन्होंने अल्पेश ठाकुर और जिग्नेश मेवाणी और हार्दिक पटेल के फैक्टर को थोड़ा सा अहमियत दी है, या इनको जो लगा है कि इनको अहमियत मिली है और इस वजह से इन्होंने कांग्रेस को थोड़ा सा बढ़ाया है।
तो जो कांग्रेस का आप आंकड़ा बता रहे हैं ये इस इक्वेशन के साथ है।
बिल्कुल, ये कांग्रेस का आंकड़ा इस इक्वेशन के साथ है, हार्दिक प्लस जिग्नेश और प्लस अल्पेश, इन तो कांग्रेस इस स्थिति में पहुंच पा रही है कि वो चौहत्तर सीटों पे पहुंच जाए, जो पिछले इकसठ मिला था इनको।
अच्छा, कि इन सारी चीज़ों ने यदि काम किया है इतने पहुंचेगी। ठीक,
इसके बाद आते हैं एनबीटी और C-Voter के सर्वे पर, तो ये बता रहा है कि इस, इस बार जो है बीजेपी को तेरह सीटों का फ़ायदा हो रहा है, या कांग्रेस को तेरह सीटों का फ़ायदा हो रहा है। बीजेपी को इन्होंने एक सौ आठ सीटें दी हैं और कांग्रेस को इन्होंने चौहत्तर सीटें दी हैं NBT C-Voter ने। इसके अलावा एक और कंपनी है ABP C D C S D S, इन्होंने बीजेपी को एक सौ पंद्रह सीटें दी हैं, यानी पिछली बार से दो सीटें ज़्यादा बढ़ा के दी हैं और कांग्रेस को सिर्फ चौंसठ सीटें दी हैं।
जी हाँ, ठीक है। तो मतलब पिछला रिजल्ट लगभग लगभग रिपीट हो रहा है।
हाँ बिल्कुल। अब जैसे टाइम्स now और वीएमआर का Exit Poll जो आया है, उन्होंने बीजेपी में को गुजरात में एक सौ नौ सीटें दी हैं, कांग्रेस को सत्तर दी हैं और अन्य के हाथ में इनके मुताबिक कोई नहीं आ रहा है।
तो जिस जैसे हमने हिमाचल में एक पैटर्न की बात की कि पहले ओपिनियन पोल हुए, ओपिनियन पोल के नतीजे हम तक पहुंचे, उसके बाद अब हम आज Exit Poll के नतीजे देख रहे हैं। तो अब उसमें कोई गैप और उसमें कोई पैटर्न आपको नजर आया? पहले हम गुजरात के जो ओपिनियन पोल्स थे दो, C S D S, A B P के और एक्सिस माई इंडिया, हम उन दोनों को देखेंगे कि जब पहले ओपिनियन पोल्स हुए थे तब क्या कहा जा रहा था गुजरात के बारे में। तो पहले एक्सिस माई इंडिया का जो इलेक्शन सर्वे था गुजरात के लिए, तब ये कहा गया था कि कि party wise vote share Gujarat में रहेगा अड़तालीस फीसद, और अगर जो कांग्रेस के जिस फॉर्मूले की बात अविनाश थोड़ी देर पहले कर रहे थे कि कांग्रेस के साथ अल्पेश ठाकुर प्लस जिग्नेश जिग्नेश मेवाणी और हार्दिक पटेल अगर कांग्रेस को पूरा पूरा साथ देते हैं तो कांग्रेस का वोट शेयर जाएगा अड़तीस फीसद के पास, और जो अन्य पार्टियां हैं जो वाघेला जी ने बनाई हैं और आम आदमी पार्टी ने जहां जहां कॉन्टेस्ट किया है वो बारह फीसद वोट लेंगे और सीटें आएंगी एक सौ पंद्रह से एक सौ एक सौ पच्चीस तक के।
एक सौ पंद्रह से एक सौ पच्चीस।
कांग्रेस का जो कांग्रेस और उसकी टीम का टैली रहेगा सत्तावन से पैंसठ तक के, और अन्य लाएंगे तीन सीटों तक।
हम्म
और ABP CSDS का ओपिनियन पोल थोड़ा इससे देर से आया था। ABP CSDS का ओपिनियन पोल चार दिसंबर का है, यानी ज्यादा रिसेंट है।
हम्म
और इसके नतीजे इन्होंने रीजन वाइज इसको तोड़ के यहाँ पे दिया हुआ है, मेरे ख्याल यहाँ पे टोटल फिगर भी होगा कहीं ना कहीं। हम्म इन्होंने ये कहा था, ये एक वोट शेयर के मामले में कांग्रेस और बीजेपी के बीच एक टाई की बात कर रहे थे कि जो इतने पूरे समय कहा गया कि कांग्रेस की बीजेपी आगे है लेकिन कांग्रेस समय के साथ में उसे कवर करती चल रही है। तो उन्होंने कहा कि कम से कम वोट शेयर में तो कांग्रेस बीजेपी को पकड़ ही लेगी, तेईस तिरालीस तिरालीस फीसद दोनों के पास रहेगा और भाजपा के पास लेकिन सीटें ज्यादा होंगी, क्योंकि जिस तरह का चुनाव हमारे यहाँ होता है फर्स्ट पास द पोस्ट, कि भले आपका वोट शेयर ज्यादा हो लेकिन आपको किसी एक सीट पर सबसे ज्यादा वोट ले आने हैं तब आप विजेता घोषित होंगे। आपसे एक कम वोट जिसका है उसका वोट शेयर आपके बराबर है लेकिन वो विजेता नहीं है। तो इस लॉजिक से बीजेपी की सीटें रहेंगी इक्यानवे से निन्यानवे तक के और कांग्रेस का जो टैली रहेगा वो अड़सठ से छियासी तक के रहेगा। इन्होंने रीजन वाइज ब्रेक भी दिया था। उत्तर गुजरात में जहां तिरालीस सीटें हैं वहां उन्होंने कहा था कि कांग्रेस आगे रहेगी भाजपा से चार फीसद के गैप से। वोट शेयर की बात करें, सौराष्ट्र, कच्छ, सौराष्ट्र से विजय रूपानी जी है मेरे ख्याल, और हमारे देश के प्रधानमंत्री भी वहीं से आते हैं, तो उनके एरिया में भी कांग्रेस ने काफ़ी कवर किया है।
हम्म।
ABP CSDS का जो <clears throat> ओपिनियन पोल था उसके हिसाब से यहाँ पे congress vote share के मामले में सिर्फ एक फीसद पीछे थी। दक्षिण गुजरात में फिर कांग्रेस दो फीसद आगे थी। आज ABP CSDS का जो Exit poll है वो क्या कहता है?
ABP CSDS का जो Exit poll है वो ये कहता है कि बीजेपी को यहाँ पे 117 सीटें मिल रही हैं।
एक सौ सत्रह सीट।
117 सीटें कुल मिलाकर के 117 सीटें दे रहे हैं और कांग्रेस को सिर्फ चौंसठ सीटें पर ही संतोष करना पड़ेगा। अन्य को इन्होंने अन्य के खाते में एक सीटें डाली हैं।
और Axis my India?
Axis Axis my India कहता है कि बीजेपी को निन्यानवे से 113 सीटें, जैसा कि इन्होंने ओपिनियन पोल में कहा था, निन्यानवे से 113 सीटें और कांग्रेस को अड़सठ से बयासी सीटें दे रहे हैं ये लोग।
हम्म हम्म अच्छा,
अन्य के खाते में इन्होंने एक से चार का मतलब डिफरेंस रखा है थोड़ा सा, एक से चार के बीच का।
मतलब यहाँ पे यहाँ पे उस तरह का पैटर्न है कि, और ये हमने जब चुनाव के दौरान वोटिंग हो रही थी तभी भी देखा कि लगातार ये बातें हुई कि मतलब अगर हम देखें कि जब हम पहले ओपिनियन पोल की बात करते हैं, उसके बाद फिर कैंपेनिंग है, वोटिंग है, आज Exit poll आया है, तो मुझे एक साइन वेव वाला यहाँ पैटर्न दिखा कि पहले ये कहा जा रहा था कि बीजेपी बहुत आगे है, उसके बाद फिर पूरे टाइम इस तरह की बातें चली कि बीजेपी आगे है लेकिन कांग्रेस उसे कवर करती चल रही है, और Exit poll के बाद वो थोड़ा सा वो स्टांस मेरे ख्याल बाकी सारे जितने मीडिया संस्थानों की हमने बात की उन्होंने रिट्रैक्ट किया, उन्होंने कहा नहीं बीजेपी अभी भी मजबूत है।
हम्म।
आ, लेकिन आ, क्या इन सारे आंकड़ों के बावजूद किसी सरप्राइज का हम इंतजार कर सकते हैं जब वोटिंग, जब असली नतीजे आ जाएंगे?
बिल्कुल कर सकते हैं सरप्राइज़ का इंतजार, क्योंकि जैसे हवा बताई जा रही थी, जैसे बार बार कांग्रेस को कहा जा रहा था और बीजेपी को कहा जा रहा था, या जैसा हम लोगों का व्यक्तिगत जो हम लोगों का रहा था, हम लोगों ने जैसे कवरेज किया The Lallantop ने, जैसे जैसे गए हैं हम लोग इलाकों में और जैसे ही बातें सुनने को मिली हैं, जैसी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिली हैं, उसके हिसाब से कोई बड़ा सरप्राइज़ हो तो फिर मैं सरप्राइज़ नहीं होऊंगा उसके हिसाब से।
अच्छा, नहीं हो। अच्छा, ये जिनकी बातों की बात कर रहे हैं वो अभी रास्ते में है, वो सुबह तक के यहाँ न्यूज़ रूम में होंगे, तो आप बिल्कुल जिसको कहते हैं फ्रॉम हॉर्सेस माउथ वो भी सुन पाएंगे। हम सुबह भी एक लाइव करेंगे। आ, उससे पहले एक और चीज़ के बारे में जिसमें मुझे लगा कि बहुत ज़रूरी है बात करना, वो ये कि काफ़ी मतलब इसके ऊपर मतलब आप ये कहिए कि काफ़ी बौद्धिकता इस बात पे खर्च हुई कि एग्जिट पोल्स और ओपिनियन पोल्स होने चाहिए या नहीं, क्योंकि जो मीडिया संस्थान है उनके लिए ये एक चीज़ ऐसी है कि ये हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हम लोगों का जो मूड है वही तो बता रहे हैं।
बिल्कुल।
और फिर दूसरी तरफ चुनाव आयोग का अपना कहना है कि अगर मल्टीफेज इलेक्शन है और आप बीच बीच में बताते चले कि मूड क्या है तो लोग मूड डाइवर्ट होता है।
मूड डाइवर्ट होता है, फिर उसके वजह से मूड डाइवर्ट होता है, लोग प्रभावित होते हैं।
तो इस हाँ, तो इसको तो जब हम इस लाइव की तैयारी कर रहे थे तो हमने थोड़े थोड़े से और फैक्ट्स एंड फिगर्स निकाले, और मेरे पास एक कागज़ है क्योंकि सब कुछ मैं याद नहीं रख पाता हूँ। तो हिंदुस्तान में एग्जिट पोल्स और ओपिनियन पोल्स को जब आप ये कहते हैं कि सबसे पहली बार उनके ऊपर किसी तरह का नियंत्रण की बात हुई तो वो अट्ठानवे में था, जब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते थे एम एस गिल, उनके नेतृत्व में इलेक्शन कमीशन ने इस तरह के नियम बनाने की कोशिश की कि एक फिक्स पीरियड, यानी चुनाव से कुछ पहले और चुनाव से कुछ बाद, चुनाव का माने जब चुनाव की घोषणा होती है और जिस दिन वोट पड़ते हैं, ये दोनों बिंदु उसमें आ जाते हैं, इससे पहले और बाद में ओपिनियन पोल और Exit Poll ना दिखाए जाएं, है ना। और ओपिनियन पोल Exit Poll यदि कंफ्यूज हो रहे हैं, ये कंफ्यूजन मुझे इस लाइव पे जस्ट पहले तक क्या था, मैंने भी अभी सीखा है कि ओपिनियन पोल वो पोल होता है जब चुनाव से पहले एक प्रोफार्मा लोगों के पास लेके लोग जाते हैं और पूछते हैं, उन वहाँ कुछ पाँच छः सवाल होते हैं कि यदि चुनाव होते हैं तो आप किसे वोट देंगे, आप वोट देंगे तो किस मुद्दे पे देंगे, आप वोट देंगे तो आप चाहेंगे, आप किसके बारे में आप चाहेंगे कि वो सीएम बन जाए। तो इस तरह से अलग अलग लोगों की पॉपुलैरिटी प्रेडिक्ट की जाती है। ये प्रेडिक्ट किया जाता है कि अगर इस माहौल में चुनाव हो जाए तो नतीजे क्या होंगे। ये ओपिनियन पोल है। Exit Poll वो होता है कि जब वोटर, जैसे मैंने वोट दिया आज, जब मोदी जी भी वोट दे के कार से निकले थे, तो यदि उनकी कार रोक के किसी ने पूछ लिया होता कि आपने किसको वोट दिया है, तो वो Exit Poll हो जाता। तो ये Exit Poll और ओपिनियन पोल है। तो जब अट्ठानवे में ये बात हुई कि आ, अगर अच्छा हाँ, अब यहाँ पे एक कैच है, वो ये कि अगर एक मल्टीफेज इलेक्शन है, जैसे पांच चरण है किसी चुनाव के, और हम पहले चरण के पहले ओपिनियन पोल दिखाते हैं और पहले चरण के बाद Exit Poll भी दिखा देते हैं कि अमुक पार्टी आगे है, तो ये एक संभावना तो पैदा होती है कि जो बाकी पार्टियां हैं वो चुनाव के माहौल, जो ये माहौल है उनके खिलाफ या उनके तरफ, जो भी कहिए उसे, उसे आ, उसे अफेक्ट करने की कोशिश करेंगी, है ना, या तो अपना प्रचार तेज करेंगी, धीरे करेंगी, उसको मॉड्यूलेट करने की कोशिश करेंगी, और इसे एक स्वस्थ हेल्दी प्रैक्टिस इसे नहीं माना जाता है।
नहीं माना जाएगा। अंठानवे की दिक्कत एक और भी है कि अंठानवे में हमारा जो मीडिया था वो इतना नहीं था, इतने ज़्यादा टीवी चैनल नहीं थे। अब क्या है कि अब हम जो भी कुछ भी प्रेडिक्ट करते हैं वो एक मिनट के अंदर पूरी दुनिया में पूरे लोगों के पास पहुंच जाता है और वो तुरंत माइंड डाइवर्ट करता है। तो ये बहुत अच्छा हुआ कि अंठानवे में जब सिर्फ अखबार थे, हमारे पास न्यूज़ चैनल के नाम पर दूरदर्शन हुआ करता था, आज तक की शुरुआत होने वाली थी, मामूली कुछ चैनल आए थे जिनकी रीच इतनी नहीं थी, लोगों के घरों में बहुत कम टीवी था।
और कुछ चैनल्स आए थे
उस समय जब चुनाव आयोग ने ये सोच लिया था और लोगों ने ये सोच लिया था कि ये डाइवर्ट कर सकते हैं, तो आज क्या होता है ये तो हम आराम से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर ये चीज़ें चलती रहती लगातार।
नहीं, लेकिन ये जब अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता वाली जो जो लॉजिक है मीडिया का, क्योंकि हम भी पत्रकार ही हैं और हम रोजी रोटी हमारी ये है और ये हमारा हक भी है कि जो बात सही है वो हम लोगों तक पहुंचाएं, तो इसलिए इस बात को समझते हुए बहुत सारे मीडिया संस्थान चुनाव आयोग के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट तक के गए और सुप्रीम कोर्ट ने इसकी अर्जेंट सुनवाई की, क्योंकि इलेक्शन तुरंत होने ही वाले थे, ज़्यादा समय बचा नहीं था। तो उन चुनावों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इसकी सुनवाई शुरू की, लेकिन जो चुनाव आयोग के जो नियम बने थे उन्हें स्टे नहीं किया। इसीलिए हिंदुस्तान के इतिहास में जब से ओपिनियन पोल और Exit Poll की हमको रवायत दिखती है, उसमें अट्ठानवे अकेले चुनाव हैं जिसमें आपको ओपिनियन पोल और Exit Poll नहीं मिलते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे नहीं किया था। लेकिन उसके बाद जब सुनवाई आगे बढ़ती है तब सुप्रीम कोर्ट इस बारे में सवाल करता है चुनाव आयोग से कि जो आपने गाइडलाइंस दिए हैं ये देने के लिए आपके पास संविधान द्वारा प्रदत्त शक्तियां थी कि नहीं, यानी कानूनन आप उस तरह का आदेश दे सकते थे या नहीं, आपको इस पर विचार करना चाहिए। आप पहले कानून बनाइए, उसके बाद आप चाहे इस तरह की सलाह दें। तो उसके बाद फिर एक लंबी बहस हमारे देश में शुरू होती है, राजनीतिक पार्टियां कुछ कहती हैं, मीडिया संस्थान कुछ कहते हैं, चुनाव आयोग का अपना पक्ष रहता है। तो हम 2010 में आते हैं जब रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट जिसके तहत हिंदुस्तान में चुनाव होते हैं, उसमें एक धारा जोड़ी गई 126 ए, जिसके तहत चुनाव जो हो रहे हैं, जो वोटिंग है, उस वोटिंग के बाद तक Exit poll के नतीजे बताने पे रोक लगाई गई थी किसी मल्टी फेज इलेक्शन में। माने गुजरात में दो दो फेज में चुनाव हुआ है, तो दूसरे फेज का चुनाव जब तक पूरा नहीं हो जाता है, शाम का पाँच नहीं बज जाता है, तब तक क्या पहले फेज में हुए Exit poll का नतीजा नहीं बता सकते।
नहीं दे सकते हैं।
लेकिन ये बहस यहाँ पे लॉक नहीं होती है। हम हिंदू ये एक बहुत अच्छा, ये आप ये कहिए कि मिडिल ग्राउंड है। एग्जिट पोल्स आप नहीं बताएंगे वोटिंग से पहले और ओपिनियन पोल्स आप बता सकते हैं, लेकिन ये बहस खत्म नहीं हुई। तो हमने एक एक जो बेसिक सर्च है मैंने इंटरनेट पे वो भी किया कि दुनिया के और देशों में क्या क्या रवायतें हैं। तो <clears throat> यूरोप में मैंने देखा कि 16 देश कुछ ऐसे हैं जहाँ पे अलग अलग ड्यूरेशंस के लिए ओपिनियन पोल भी बैन है और Exit poll भी बैन है।
Exit poll भी बैन है, बिल्कुल।
इटली में सात दिन का बैन लगता है चुनाव से पहले और चुनाव से बाद तक के। लग्जमबर्ग में भी सात दिन का बैन लगता है। फ्रांस में सात दिन का लगता था, फिर उन्होंने बंद किया। ब्रिटेन का लगभग लगभग सिस्टम हमारे ही तरह है, वहां पे ओपिनियन पोल दिए जा सकते हैं, लेकिन Exit poll नहीं आप दे सकते।
Exit poll नहीं दिया जा सकता,
Exit poll के लिए आपको वोटिंग खत्म होने का इंतजार करना पड़ता है।
इंतजार करना पड़ेगा,
और सबसे बढ़िया प्रैक्टिस जो मुझे अविनाश लगी, जो मैं ढूंढ पाया इतने समय में, वो यूएस में। यूएस में कोई नियम नहीं है, लेकिन यूएस में मीडिया इतना जिम्मेदार है अपने आप में कि वो ओपिनियन पोल एयर करते हैं और Exit poll के जो नतीजे होते हैं वो वहाँ कोई नियम नहीं है, लेकिन वो एयर ही तब करते हैं जब वोटिंग खत्म होती है। तो ये उनका आत्मनियंत्रण है।
खत्म हो जाती है।
तो ये एग्जिट पोल्स की आ, ये बहस है, और उससे पहले जो एग्जिट पोल्स के नतीजे थे वो अविनाश ने आपसे शेयर किए किए। इन नतीजों के बारे में आप क्या आपको क्या लगता है, आ, क्या आपको लगता है कि नतीजे सही निकलने वाले हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। और अच्छा, चलने से पहले मैं इनके रिएक्शंस के बारे में भी बात करना चाहता हूँ कि क्या अलग अलग लीडर्स ने रिएक्शंस दिए हैं इसके बारे में, आप उसके बारे में आपके पास जान, क्योंकि हार्दिक पटेल का रिएक्शन मैं देख रहा था, मैंने मैं मैं उनकी ट्विटर वॉल पे भी गया, मैं उसको वेरीफाई नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैंने न्यूज़ चैनल पे देखा कि वो कह रहे थे कि अमुक पार्टी जो सत्ताधारी दल है उसे जिस तरह के एग्जिट पोल्स करवाने थे उसने करवाए,
नहीं देखिए, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। हार्दिक पटेल जो कह रहे हैं कि सत्ताधारी पार्टी को जो करवाने थे वो करवा दिए, लेकिन उसका कोई फ़ायदा होता नहीं दिख रहा, क्योंकि इसकी वजह से कोई मूड तो बदलना नहीं है।
एक इल्जाम बस है
जितनी वोटिंग होनी थी वो हो गई है, जो भी वोट पड़े हैं वो ईवीएम में कैद हैं। अब जो भी चीज़ें आएंगी सामने वो अट्ठारह तारीख को आएंगी। अट्ठारह तारीख का डर बस इकलौता ये है कि ईवीएम वाला जो भूत है वो फिर से बाहर ना आ जाए।
ना खड़ा हो जाए।
अच्छा, ठीक है। ईवीएम भूत के साथ, ईवीएम और भूत शब्द बोलना बहुत खतरनाक होता है हिंदुस्तान में। बहुत ज़रूरी है ये बताना कि अभी तक के कोई कन्वीनिंग कोई कन्विंसिंग एविडेंस नहीं है कि ईवीएम हैक की जा सकती हैं या हैक की गई हैं।
नहीं मिला है,
ये खुली बहस है जो आगे मैच्योर होगी और इसमें संयम बरतने की ज़रूरत है और थोड़ा संयम उस Exit Poll के नतीजों को लेकर भी बरतने की ज़रूरत है।
बरतने की जरूरत है, बिल्कुल।
असली नतीजे आएंगे अठारह को, तब हम उनके बारे में तफसील से आपको बताएंगे। तो ठीक है, आ, <clears throat> ये Exit Polls के नतीजे थे और Exit Polls पे जितनी जानकारी हमारे पास थी वो। आ, ये वीडियो अगर आ, अभी आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। जब इसका यूट्यूब कट जाएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे तो आपको ये वीडियो देखना है, साथ में उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और एक घंटी दबानी है, वहाँ पे एक छोटी सी होती है, उसको क्लिक करें तो वो टन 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 बजेगी और वो जब वो टन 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 होता है उससे आपको इस तरह के वीडियो जब अपलोड हुआ करेंगे तब आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
सब्सक्राइब करना है।
Thank you.